उसको हम एक बार रिकैप्चुलेट कर लेते हैं जितनी चीजें पढ़े हैं active power reactive power के बारे में। तो P जो है वो हमारा आया था, P था वी आई कॉस थीटा, ये वाट में यूनिट था, एंड Q था वी आई साइन थीटा, इसका यूनिट वार था, वोल्ट एम्पियर रिएक्टिव कहते हैं, ये reactive power है। अब ये reactive power हमारा जो है, ये जो है reactive power क्या है कि ये हो सकता है कि ये पॉजिटिव हो, हो सकता है कि ये निगेटिव हो, हो सकता है कि ये जीरो हो, तीनों कंडीशन इसमें हो सकता है। लेकिन जब हम रियल पावर की बात करेंगे, दिस पावर, ये हमेशा पॉजिटिव होता है, ये निगेटिव नहीं होगा, क्योंकि कॉस का बड़ा से बड़ा वैल्यू वन हो सकता है। और इसके निगेटिव और पॉजिटिव क्यू होने का क्या मीनिंग है, कब पॉजिटिव होगा कब निगेटिव होगा, ये आपको समझना पड़ेगा। देखिए कैसे समझते हैं। अभी जो हमने फेजर डायग्राम इससे पहले वाले लेक्चर में जो नाइन, लेक्चर नंबर नाइन में जो डिस्कस किया था, उसमें क्या था कि ये हम जब फेजर डायग्राम खींचे थे इस तरीके का, तो ये आपका रेफरेंस लाइन था, और ये मान लीजिए कि हमारा ये वाई एक्सिस है जिसको हम लोग इमेजिनरी एक्सिस कहते हैं। तो यहाँ पे हमारा क्या था, ये जो थीटा आया था ये ऐसे था, और यहाँ से हम इसको एक लाइन को सीधा खींच देते हैं नीचे ऐसे, ये था हमारा। ये वाला जो पॉइंट है, इस पॉइंट को ये वाला लाइन अगर हम इसको ऐसे मिला दें यहाँ पे लेकर के, तो इसको देखिए, ये वाला जो लाइन है आपका, ये वही लेंथ यहाँ है, सेम लेंथ है, यानी ओ ए कह दें इसको हम, और इसको बी कह दें और सी कह दें, तो O A equal to B C है, ये ये हमारा हो गया O A equal to B C हो गया। तो इस कंडीशन में ये क्या है, जे था एक्सिस, इमेजिनरी एक्सिस, ये इमेजिनरी एक्सिस है, तो इसको जो है देखिए, तो इस केस में ये वाला जो हमारा, इसका मतलब क्या है कि ये इंडक्टिव डोमिनेंट वाला है ना, अगर ये वाला एंगल यहाँ बनता है, ये थीटा है, इंडक्टिव डोमिनेंट कहते हैं। तो थीटा यहाँ क्या है, पॉजिटिव है, यहाँ थीटा इज पॉजिटिव। तो थीटा अगर पॉजिटिव है तो इसका मतलब होता है कि पावर जो है, थीटा जब अगर पॉजिटिव हो जाएगा तो आपका reactive power क्या होगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा। Then Q will be पॉजिटिव। अगर थीटा पॉजिटिव है और क्यू क्या होता है, वी आई साइन थीटा है। इसका मतलब है ये पॉजिटिव थीटा है तो साइन थीटा पॉजिटिव हो गया तो क्यू पॉजिटिव हो गया। अब इसमें क्या होगा आपका कि ये जो थीटा है, ये थीटा पॉजिटिव है, यानी कि ये इस साइड है तो पॉजिटिव है, तो ये यानी कि इंडक्टर के केस में क्यू क्या होगा, पॉजिटिव हो जाएगा। अगर सर्किट हमारा इंडक्टिव है तो reactive power इस केस में क्या होगा, पॉजिटिव हो जाएगा। reactive power पॉजिटिव जो है कि ये हो जाएगा हमारा। और अगर वही थीटा अगर आपका निगेटिव हो जाए, निगेटिव किस केस में होगा, इस डायग्राम को भी हम ड्रॉ करते हैं। थीटा अगर निगेटिव होने का मतलब क्या है कि थीटा अगर निगेटिव है ऐसे, ये आपका कैपेसिटिव हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये इस तरीके से ही आएगा, यानी कि ये वाला आपका पार्ट हो जाएगा, इसको तो रियल एक्सिस, ये वाला माइनस जे ओमेगा एक्सिस वाला यानी कैपेसिटिव हो गया नीचे, तो इधर लाइन आ जाएगा ये, और इसको ऐसे मिला देंगे, इसको ऐसे मिला देंगे तो थीटा यहाँ हो जाएगा, तो यहाँ थीटा क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। निगेटिव होने से साइन निगेटिव क्या होता है, निगेटिव हो जाता है, तो Q is negative for theta negative. और ये किस केस में होगा, कैपेसिटिव सर्किट के लिए होगा, कैपेसिटिव डोमिनेंट करेगा और यहाँ पे इंडक्टर डोमिनेंट करेगा, इंडक्टिव होगा तब, यानी इफेक्टिवली जो सर्किट में जो पार्ट होगा वो आपका क्या हो जाएगा, डोमिनेंट जो करेगा वो आपका इंडक्टर करेगा और एक में कैपेसिटर करेगा। तो ये डायग्राम ऐसे चेंज हो जाएगा, यानी कि ये वाला जो लाइन हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे हम कहेंगे one by omega C minus omega L हो जाएगा ये, और ये ऊपर जा रहा है तो omega L minus one by omega C हो जाएगा ये, और इसी में माइनस कर देंगे तो ये वाला नीचे के साइड चला जाएगा। ये ये जे ओमेगा एक्सिस यही है निगेटिव साइड का, ये पॉजिटिव साइड का, ये पॉजिटिव साइड का इमेजिनरी एक्सिस है। तो इस तरह से हम क्यू का पॉजिटिव या निगेटिव कैसे डिसाइड करते हैं कि क्यू जो है आपका जो reactive power है, reactive power will be positive for lagging and negative for leading power factor load. ये लोड है, ये ये इस जेड को क्या कहते हैं, लोड। ये आपका जो है, ये ये जो देख रहे हैं लोड है, ये लोड है, इंपीडेंस है ये। लेकिन जब आप एंगल की, ये हमारा क्या होगा देख लो, इसको एक सेकेंड और थोड़ा सा हम एक्सप्लेन कर दें आपको।
यानी कि ये Z के पास क्या है, Z एंगल थीटा है, लेकिन जब I निकालेंगे तो V बाई Z होता है ना, और ये V डिवाइडेड बाई Z का मतलब है Z एंगल थीटा, ये थीटा ऊपर चला जाएगा तो माइनस हो जाएगा, V by Z into angle minus theta रहा। तो ये लोड जो हुआ, ये लोड करंट जो हुआ, ये कैसा है, लैगिंग है ये। तो लैगिंग होने का मतलब है क्या होगा, ये इंडक्टिव सर्किट हो जाएगा। लेकिन इंडक्टिव सर्किट में ये एंगल देखना, Z क्या हो जाएगा, यहाँ से इंपीडेंस वाला एंगल क्या है, पॉजिटिव है, यहाँ ध्यान रखना इंपीडेंस वाला एंगल पॉजिटिव है बट करंट वाला एंगल निगेटिव है। और कैपेसिटर के केस में यहाँ पे लिखेंगे अगर हम Z1 मान लो तो इसको कहेंगे Z1 angle minus theta रहेगा, ये लैग कर रहा है ना पीछे, इंपीडेंस नीचे रह गया। तो इस केस में अगर करंट निकालेंगे I one तो ये हो जाएगा V by Z one का मैग्नीट्यूड और एंगल हो गया माइनस थीटा, ऊपर चला जाएगा तो V by Z one और इनटू हो गया ये एंगल ऊपर जाके प्लस थीटा। तो ये आई इस केस में क्या हो गया, लीड हो गया। तो theta is negative for Q negative, ये sorry Q is negative for theta negative, यहाँ थीटा निगेटिव हो गया। लेकिन इस केस में क्या होगा, पावर फैक्टर आपका या एंगल कैसा होगा, ये करंट वाला एंगल लीडिंग होगा। दोनों में ध्यान समझो, ये क्यू निगेटिव होने का मतलब है थीटा निगेटिव हो गया, यहाँ वाला थीटा निगेटिव है, लेकिन करंट तो लीडिंग नेचर का होगा। और अगर करंट लीडिंग नेचर का है तो वो सर्किट कैसा है, कैपेसिटिव है, और कैपेसिटिव सर्किट के केस में क्यू क्या हो जाएगा, निगेटिव होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर ये कैपेसिटर है तो ये क्यू निगेटिव होने का मतलब क्या है कि ये reactive power देगा ये, और अगर यहाँ इंडक्टर है तो ये क्यू क्या करेगा, लेगा, पॉजिटिव है ये, ये निगेटिव होने का यही मतलब है। तो अब हमारे पास कहीं भी सर्किट हो उसमें क्यू है निगेटिव, मतलब क्या है कि ये कैपेसिटर है, क्यू है पॉजिटिव, इसका मतलब इंडक्टर वो reactive power ले रहा है, और कैपेसिटर क्या होता है, reactive power देता है, ये लेता है ये देता है। एवरेज वैल्यू इसके केस में भी जीरो है और इसके केस में भी एवरेज वैल्यू जीरो है, लेकिन रियल पावर जो लेता है वो रेसिस्टेंस होता है, ये सिर्फ लेता है ये और लेके इसको हीट के फॉर्म में वेस्ट कर देता है रेसिस्टेंस जो है। अब इस चीज को हम लोग बहुत डिटेल में समझ चुके हैं, रियल पावर reactive power के सारे कंसेप्ट हमने डिस्कस कर लिए हैं जितना इसमें था। कॉम्प्लेक्स पावर भी बता दिए हैं कि कॉम्प्लेक्स पावर जो है S equal to V into I conjugate कहते हैं। अब ये थोड़ा सा पोर्शन हम नागराथ के कंसेप्ट से भी यहाँ ले लेते हैं, नागराथ के बुक से भी। तो इसमें देखिए नागराथ के बुक में जो लिखा हुआ है, इसमें है ऐसा लिखा हुआ है कि एस इक्वल टू, ये डिफिनेशन वहां भी यही है। अब इसमें क्या किया गया कि इसको जो है V और I के साथ यहाँ भी यही वाला, यहाँ भी वही डिफिनेशन लिखा हुआ है, P plus J Q लिखा हुआ है। इसको ब्रेक किया, कॉम्प्लेक्स है ना, कॉम्प्लेक्स नंबर है ये, तो कॉम्प्लेक्स जब होगा, कॉम्प्लेक्स का मतलब ये होता है कि रियल पार्ट होगा एक इमेजिनरी पार्ट होगा, जैसे मैथमेटिक्स में पढ़ते हैं complex number, real plus imaginary, complex number है। तो ये कॉम्प्लेक्स पार्ट हो गया, एस को हमने ब्रेक किया है। और ये क्या है, वी और आई का कंजुगेट है, यानी आई अगर हम लिख दें कि फाइव एंगल थर्टी डिग्री है, तो इसका कंजुगेट होने का मतलब है कि मैग्नीट्यूड तो यही फाइव रहेगा, बट ये एंगल माइनस थर्टी हो जाएगा। कंजुगेट का यही मतलब होता है। जैसे दोनों देखो, इसको अगर हम ब्रेक करते, फाइव एंगल थर्टी को अगर हम ब्रेक करते हैं यहाँ पे, तो क्या लिखते हैं इसको, इसको लिखते हैं ना five cos thirty plus J five sine thirty. अब अगर इसका कंजुगेट लगाते तो यहाँ पे क्या होता, माइनस लग जाता। ये चीज और ये चीज दोनों एक ही है। अगर इसको ब्रेक करते तो क्या लिखते, फाइव कॉस माइनस थर्टी या प्लस थर्टी एक ही होता है, लेकिन साइन में माइनस साइन लिखेंगे तो माइनस हो जाता है। ये इसका कंजुगेट ये हो गया। अब इसका कंजुगेट लिख देते ही प्लस था तो यहाँ माइनस हो जाता है, दोनों एक ही चीज है। दो तरह से लिखने का तरीका है। इसको हम लोग कहते हैं रेक्टेंगुलर फॉर्म, रेक्टेंगुलर फॉर्म, और इसको कहते हैं, ये भी रेक्टेंगुलर फॉर्म है, और ये वाला जो फॉर्म है this is called polar form. Polar rectangular बार बार आएगा। इसका रेक्टेंगुलर को रेक्टेंगुलर से हम ऐड भी कर सकते हैं, मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, डिवाइड भी कर सकते हैं, इसमें तीनों काम कर सकते हैं, लेकिन इसमें ऐड नहीं कर सकते हैं। पोलर को पोलर से ऐड नहीं होगा, मल्टीप्लीकेशन एंड डिवीजन होता है इसका। अब मान लीजिए आपके पास कोई सर्किट है जिसमें ये नागराथ के बुक का ही है, उस सर्किट को हम ड्रॉ कर रहे हैं। मान लीजिए आपके पास जो है कोई एक सर्किट है जिसमें ऐसा पार्ट दिया हुआ है, ये है आपका एक कोई सर्किट है ऐसे, ये है इस तरीके से।
इसमें है I current ऐसे फ्लो हो रहा है और यहाँ इस लाइन में लिख रहा है पी एंड क्यू ऐसे, और ये है आर एंड ये है एल है। तो अब इसमें ये सर्किट एक दिया हुआ है जिसमें आपके पास क्या है, एक वोल्टेज सोर्स है जो V angle zero है, यानी इसको ऐसे भी लिख सकते हैं V equal to V cos omega T. ये लिखें या ये लिखें, दोनों बात एक ही है, ये ऐसा लिखा हुआ है। अब इसमें देखो, अगर हमको इसमें कहे कि कॉम्प्लेक्स, ये आर एल सर्किट है ना, ये आर और एल है, इसमें मान लो कॉम्प्लेक्स की अगर बात हो लिखना, वी आई कंजुगेट लिखेंगे, ये लिख सकते हैं। उसके बाद देखो वी को हम क्या लिख सकते हैं, Z into आई भी लिख सकते हैं, और ये हो गया आई कंजुगेट रहा। वोल्टेज इक्वल टू होता है ना आई इंटू आर होता है, आर को यहाँ जेड से लिखा जाता है। तो इसको अब थोड़ा सा हम और मॉडिफाई करते हैं, इसको हम लिख सकते हैं जेड यहाँ देखो क्या लिख सकते हैं यहाँ, इसको हम ये मान लो कि अगर इस दोनों के अगर हम मैग्नीट्यूड को इस दोनों, क्योंकि ये मैग्नीट्यूड अगर निकालेंगे ना, कंजुगेट का मैग्नीट्यूड, जैसे इसका मैग्नीट्यूड देखो फाइव है, इसका भी मैग्नीट्यूड फाइव ही है, अलग नहीं है दोनों का मैग्नीट्यूड, एंगल खाली अलग है। तो अगर हम z का यहाँ बात लिखे तो z क्या होगा, R plus जे एक्सएल होगा कि नहीं, यहाँ खाली इंडक्टर है तो इसका इंपीडेंस ये L लिखा हुआ है, तो इसका एक्सएल क्या होता है, J into omega into L होता है, एक्सएल लिख दिए हैं, ये Z लिख दिए, और इसको I का स्क्वायर कर दो, तो ये इसको लिख सकते हैं I square plus I square R plus J I square into XL कर सकते हैं। तो ये वाला जो पावर है किसमें है, रेसिस्टेंस में है, तो इसलिए इसको P कहते हैं, रियल पावर, और इसको कहेंगे Q कहेंगे reactive power. यानी एक्सएल में निकालना है पावर तो आई स्क्वायर इंटू एक्सएल कर दो, और अगर यही कैपेसिटर यहाँ लगा देते इसमें निकालना होता तो I square into X C कह देते इसको, और एक्स सी क्या होता है, one by omega C, I square into one by omega C कह देते इसको। ये आपका हो गया। पावर निकालने का यही तरीका है, रेसिस्टेंस में I square into R, inductor में I square into XL, capacitor में I square into X C, इस तरह से ये हमारा पावर जो है निकल जाता है। अब एक इस पे जो है क्वेश्चन है, हम एक क्वेश्चन आपको बता देते हैं, फिर उसके बाद इस टॉपिक को हम क्लोज करेंगे। बाद बाद की अब जितना कंसेप्ट है numerical है सब आपको अपने बनाना पड़ेगा। हम एक क्वेश्चन बना देते हैं, इस पे, इसके बेसिस पे एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं।
हम लोग अभी थ्योरेटिकल बहुत पोर्शन पढ़ चुके हैं, बहुत थोड़ा आगे लेवल तक का भी बता दिए हैं इसमें। तो अब इसमें हम एक सिंपल सा क्वेश्चन है जो नागराज कोठारी का ही है। एक्चुअली ये करंट सोर्स है, एसी है लेकिन ये करंट सोर्स है, वोल्टेज सोर्स नहीं है। इसमें पूछ रहा है कि find the average power fed to the circuit by current source and power factor. Find the average power fed to the circuit. Circuit कौन सा है? यही वाला पोर्शन, ये सर्किट है, ये पूरा, जिसमें ये रेसिस्टेंस है, ये भी रेसिस्टेंस है। ये क्या है? कैपेसिटर है। कैपेसिटर का ये एक्स सी दिया हुआ है, जो वन बाई ओमेगा सी होता है ना, one by J omega C, J omega C, इसको सिंप्लीफाई करके ये लिख दिए हुआ है। यानी वन बाई ओमेगा सी के जगह पे सिक्स है, इसका यही मतलब है, one by omega C is six. और ऊपर नीचे जे से मल्टीप्लाई कर देने पे ये क्या हो जाता है, J into G minus one हो जाता है। तो इसीलिए ये वाला टर्म जो है minus J by omega C होता है। तो ये वन बाई ओमेगा सी यहाँ पे सिक्स दिया हुआ है। ये आपका रेसिस्टेंस दिया हुआ है थ्री ओम, ये दिया हुआ है फाइव ओम। पूछ ये रहा है एवरेज पावर ये कितना सर्किट को देगा, मतलब इस पूरे सर्किट को ये जो सप्लाई करेगा एवरेज पावर, यानी कि आपको पी एवरेज निकालना है। क्यू एवरेज तो जीरो ही होता है हमेशा, Q average is always zero, हमको पी एवरेज निकालना है। पी एवरेज का मतलब क्या है, वी आई कॉस थीटा निकालना है, ये वी आई कॉस थीटा ये निकालना है हमको। क्यू एवरेज तो हमेशा जीरो होता है, पी एवरेज पूछ रहा है निकालने के लिए। तो एवरेज पावर निकालने के लिए हम निकाल सकते हैं, करंट हमारे पास यहाँ से पता है, ये करंट हमारे पास नोन है, देखो ये करंट दे रखा है टेन एम्पियर जीरो डिग्री, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं टेन कॉस ओमेगा टी लिख सकते हैं, प्लस जीरो हो गया, ये एंगल जीरो है यहाँ पे, ये भी दोनों बात एक ही है। इसको हम बार बार इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि आप लोग कंफ्यूज ना रहें ये चीज के लिए, ये दोनों एक ही चीज होता है। अब इसको क्या करना है हमको, हमको करंट निकल गया, अब यहाँ पे अगर हमको वोल्टेज निकल जाए तो ये करंट पता है हमको, वोल्टेज निकल जाएगा और उसके बाद पावर फैक्टर निकल जाएगा, तो हम एवरेज पावर भी निकाल लेंगे इसमें, यही काम हमको करना है। तो यहाँ पे करंट जो आ रहा है, ये आई जो है, यही आई है, टेन एंगल जीरो है। तो यहाँ से यहाँ तक का अगर हमको इंपीडेंस इसका निकाल लें और इस करंट से इस इंपीडेंस को मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो हमारा क्या हो जाएगा, वोल्टेज निकल जाएगा। V equal to I into Z होता है ना। तो ये जो इंपीडेंस यहाँ देख रहे हैं, इस इंपीडेंस को हम लोग जो है ड्राइविंग पॉइंट इंपीडेंस भी कहते हैं, ड्राइविंग पॉइंट इंपीडेंस भी कहते हैं इसको। यही हमको निकालना है इंपीडेंस। अब इंपीडेंस में थोड़ा कैलकुलेशन भी हम आपको बता देंगे।
तो ये दोनों देखो सीरीज में है, उसके साथ ये पैरेलल में है। तो इसको लिखने का तरीका है Z, यहाँ पे निकाल रहे हैं इनपुट इंपीडेंस, यानी इक्विवेलेंट इंपीडेंस यहाँ से और यहाँ के बीच में, ए एंड ए डैश के बीच में। तो इनपुट इंपीडेंस जब हम ए और ए डैश के बीच लिखेंगे तो देखेंगे कि ये दोनों सीरीज में है, उसके साथ ये पैरेलल में है। तो लिखने का तरीका है क्या, five in parallel with three, इसको ऐड कर दो तो थ्री और इसमें कर देंगे माइनस जे सिक्स हो जाएगा। ऐड करेंगे तो माइनस जे सिक्स दिया है तो माइनस जे सिक्स ही लिखेंगे, ये लिख दिए। अब इसको सॉल्व करना है, इसको सॉल्व करने का टेक्निक समझना कैसे सॉल्व करते हैं। ये इसको सॉल्व करेंगे तो ये पैरेलल में है, दो ही रहता है तो दोनों को क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। दो रेसिस्टेंस अगर पैरेलल में है R one and R two, तो इसका इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस कैसे निकालते हैं, R one into R two divided by R one plus R two, यही करेंगे इसमें। तो R one into R two हो गया, ये Z one into Z two divided by Z one plus Z two, तो five plus three minus J six हो गया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो इसको फाइव से इसमें मल्टीप्लाई कर दो, तो फाइव से इसको हम मल्टीप्लाई करें या अभी रहने देते हैं, अभी एक, एक मिनट रहने देते हैं इसको। तो इसको लिखते हैं five into three minus J six divided by five और थ्री एट हो जाएगा, रियल को रियल से ऐड कर दिए, इमेजिनरी वाला ऐड नहीं होगा, इसको ऐसे कर दिए। अब इसको पढ़े हैं डिनोमिनेटर को रेशनलाइज कर देने के लिए, रेशनलाइज यानी इसको ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, किससे ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे एट प्लस जे सिक्स से, और नीचे भी मल्टीप्लाई कर देंगे एट प्लस जे सिक्स से, मल्टीप्लाई कर दिए। तो ये जब मल्टीप्लाई करेंगे ए माइनस बी और ए प्लस बी है, तो ऊपर वाला तो अभी हम रहने देते हैं five three minus J eight six into eight plus J six. Calculator में ऐसा मल्टीप्लीकेशन डिवीजन सब अवेलेबल है, एक ही बार में आ जाएगा वो। इसको करेंगे तो ए स्क्वायर यानी एट का स्क्वायर हो गया सिक्सटी फोर माइनस बी का स्क्वायर, बी क्या है जे सिक्स है, इसका स्क्वायर हो जाएगा। तो ये वाला आपको आ जाएगा, इसको जब हम नीचे वाला को ही यहीं पे लिख देते हैं, ये नीचे वाला आपको आ जाएगा सिक्सटी फोर और ये आपको करेंगे तो माइनस वन हो जाएगा, J into J minus one होता है, माइनस वन मिलके ये प्लस वन हो जाएगा, और ये थर्टी सिक्स मिलके ये हंड्रेड हो जाएगा, तो नीचे में हंड्रेड आ जाएगा। ये इसको सॉल्व करेंगे टोटल को तो हंड्रेड आ गया। अब क्या करिए आप इसको, फिर इसको थोड़ा और मॉडिफाई करिए। तो Z जो है, Z इनपुट इंपीडेंस जो है, जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपको आ जाएगा, और ये हंड्रेड हो गया ना तो फाइव से इसको काट दो ना, ये ट्वेंटी हो जाएगा।
और इस दोनों को अब मल्टीप्लाई करो। मल्टीप्लाई करने का ये वन बाई ट्वेंटी, एक बार हम अभी और लिख देते हैं। ये थ्री को इस, जैसे जो मल्टीप्लीकेशन का रूल है, इससे इसको मल्टीप्लाई करो, इससे इससे, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर। उसके बाद फिर जो हो जाएगा इस सबको मल्टी, इसको इससे मल्टीप्लाई करो, plus J eighteen, three into J eighteen. अब इसको इससे करो तो माइनस जे फोर्टी एट, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस ये प्लस हो जाएगा thirty six. J into J minus one, minus है तो प्लस हो जाएगा, six into six thirty six हो गया। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आपको आ रहा है three minus J one point five Z, Z equal to three minus J one point five आ गया। ये आपको इनपुट इंपीडेंस हो गया, बस बन गया, यही तो निकालना था, इनपुट इंपीडेंस हो गया। जब आपका इनपुट इंपीडेंस पता चल गया, इनपुट इंपीडेंस, अब ये क्या है, ये देखो इंपीडेंस किस फॉर्म में आया, एक है रियल पार्ट और एक है इमेजिनरी पार्ट। इमेजिनरी पार्ट देखो निगेटिव आया है और निगेटिव आना भी चाहिए, क्यों? क्योंकि अगर ये पॉजिटिव आ रहा है तो ध्यान देना कि क्वेश्चन गलत किए हुए हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ कैपेसिटर है और यहाँ क्या है, रेसिस्टेंस है, तो एक रियल पार्ट और एक माइनस जे वाला आएगा ही आएगा। अगर यही इंडक्टर रहता तो एक रियल पार्ट और प्लस वाला जे आता ये, तो ये हम जेड यहाँ निकाल लिए। अब इसको क्या करेंगे, ये कौन सा फॉर्म में निकल के आया हमारे पास, ये फॉर्म को कहते हैं रेक्टेंगुलर है, इसको पोलर फॉर्म में कन्वर्ट कर लो। पोलर में कैसे करेंगे, थ्री का square plus minus one point five का स्क्वायर का रूट अंडर, ये मैग्नीट्यूड हो गया, और एंगल कहेंगे tan inverse coefficient of J, ये वाला है 1.5 माइनस में है 1.5 डिवाइडेड बाई थ्री, ये हो गया थीटा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करके आता है आपका कितना आता है, इसमें सॉल्व नहीं किया है यहाँ पे, इसमें लास्ट में जाकर के सॉल्व, ये एंगल आपको आएगा, ये आ रहा है एंगल वाला पोर्शन हम लिख देते हैं, ये एंगल आपको आता है minus twenty six point six degree. इसका नहीं किया है सॉल्व यहाँ पे, इसमें रुको कैसे करें इसको, हम्म, एक मिनट, वी जो है यहाँ का वोल्टेज है, तो यहाँ का करंट हमको पता है टेन एंगल जीरो, और यहाँ का इंपीडेंस निकल गया, तो उसको करंट को इंपीडेंस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ का वोल्टेज निकल जाएगा। तो वही वोल्टेज इन्होंने पहले निकाला है, पहले आई का जेड का वैल्यू इन्होंने कैलकुलेट नहीं किया है, तो पहले जो है तो हम भी वही करते हैं, पहले वी लिखते हैं, V equal to I multiplied by Z, I is ten angle zero and Z is three minus J one point five. But better ये है कि आप पहले इसको कन्वर्ट करें और तब इस दोनों को मल्टीप्लाई करते तो ज्यादा अच्छा होता। हम कर देते हैं, पहले कन्वर्ट ही कर देते हैं। पॉइंट एंगल इतना रहा ten angle zero into three point three five और एंगल माइनस छब्बीस पॉइंट फाइव आएगा। इसका टेन इनवर्स करके ये वाला वैल्यू निकालेंगे तो माइनस ये आ जाएगा। अब देखो ये मल्टीप्लाई है तो ये मैग्नीट्यूड का मैग्नीट्यूड से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो थर्टी थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगा ये, और ये थर्टी थ्री पॉइंट फाइव और एंगल जो है ये इतना ही रह जाएगा, इसमें जीरो ऐड करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसका मतलब क्या हुआ कि वोल्टेज जो है, अगर ये करंट हमारा ऐसे है रेफरेंस लाइन पे, इसमें जीरो है ना एंगल, ये ऐसे खींच लेंगे, करंट अगर हमारा इधर है टेन एंगल जीरो, तो वोल्टेज इससे लैग कर रहा है ऐसे, ये 33 डिग्री के एंगल से, 30 नहीं 26, 26.5 डिग्री ऐसे लैग कर रहा है ये। तो ये आपका हो गया इधर वोल्टेज और इधर हो गया करंट। तो वोल्टेज और करंट के बीच का जो एंगल होता है उसी को तो पावर फैक्टर एंगल कहते हैं। अब ये देखो करंट कैसा हो रहा है, करंट यहाँ लीड कर रहा है, वोल्टेज लैग कर रहा है। तो कैपेसिटर के केस में ऐसा ही ना होता है, current is leading with respect to voltage, ये देखो लीड कर रहा है। अगर इसको हम ऐसे घुमाएंगे तो ये करंट आगे चलेगा, वोल्टेज पीछे पीछे रहेगा। मैग्नीट्यूड से मतलब नहीं होता है, मैग्नीट्यूड हो सकता है वोल्टेज का ज्यादा हो, हो सकता है करंट का ज्यादा हो, लेकिन ये एंगल डिसाइड करता है कि लैगिंग है कि लीडिंग है। तो हमको थीटा निकल गया कि नहीं, पावर फैक्टर एंगल, ये हम कहेंगे angle between voltage and current. तो करंट के बीच एंगल कितना है जीरो, वोल्टेज के बीच कितना है माइनस ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फाइव। हम यही लिखे थे ना, theta V minus theta I, यही तो था। तो theta V is twenty six point five minus theta I zero, तो ये हो गया ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फाइव हो गया। अब इसमें देखेंगे जब इसको सब निकल गया, वी निकल गया, आई निकल गया, सब डाल दो, तो पावर फैक्टर निकाल सकते हैं कॉस थीटा, यानी कि cos minus twenty six point five, और इसका वैल्यू आता है cos minus point eight nine four आ गया। ये कैसा होगा, लीडिंग रहेगा, ये ये लीडिंग होगा। अब उसके बाद पावर निकालेंगे वी आई कॉस थीटा, सब वैल्यू दे रखा है। वोल्टेज हमारा अभी निकला, इसका यहाँ मैग्नीट्यूड डालेंगे, ये ध्यान रखना, ये वोल्टेज का ही मैग्नीट्यूड है, ये आरएमएस वैल्यू है 33.5 इंटू आई करंट कितना है 10 है, और ये पावर फैक्टर कॉस थीटा ये निकला है 0.894, इसको सॉल्व कर दो तो ये आ जाता है 300 वाट हो गया। ठीक है, तो ये हमने इस पर इस क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन जितना है बेटा सब बना लेना इसको, अब फिर हमको बताना कौन सा नहीं समझ में आता है। चलो अब यही स्टॉप करते हैं।